Hello friends, Kishan Jaiswal this side. आज हम बात करने वाले एक ऐसे इंपॉर्टेंट फैसिलिटी के बारे में जिसे आप अपने करंट और सेविंग दोनों अकाउंट में अप्लाई करके अपने अकाउंट में एफडी जैसे रिटर्न जनरेट कर सकते हैं। So let's start the video. Guys, आपने अक्सर देखा होगा हम जिस भी bank अकाउंट में अपना पैसा रखते हैं, वो चाहे करंट अकाउंट हो चाहे सेविंग अकाउंट, इन दोनों में हमको जो नॉर्मल intrest मिलता है वो दो से तीन परसेंट होता है, जो कि आज के इन्फ्लेशन के सामने कुछ भी नहीं है। आज के डेट में इन्फ्लेशन रेट पाँच से छः परसेंट है, तो हमको मिल कितना रहा है? दो से तीन परसेंट। आप यानी यूँ कह सकते हो कि हमारा जो पैसा है वो सेविंग और करंट अकाउंट में उसकी वैल्यू घट रही है, उसको क्या बोलते हैं? औकात, उसकी कम हो रही है। बट आज मैं आपके इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आया हूँ जिसका नाम है Auto Sweep, जिसको आप अपने bank अकाउंट में एक्टिवेट करके बिना अपने पैसे पे रिस्क लिए, बिना कहीं इन्वेस्टमेंट किए ईजिली आप इन्फ्लेशन को बीट कर पाओगे। लेकिन अधिकतर bank वाले आपको इसके बारे में नहीं बताएंगे। अब आपके मन में आ रहा होगा कि Auto Sweep क्या है और इन्फ्लेशन को बीट करने में मेरी कैसे हेल्प कर सकता है। Auto Sweep एक ऐसी फैसिलिटी होती है जिसको अपने bank अकाउंट में इनेबल कर सकते हो, जिससे आपका bank अधिकारी आपके bank अकाउंट को आपके एफडी अकाउंट से लिंक कर देता है। इसमें आप अपनी एक लिमिट भी सेट कर सकते हो। जैसे आपका bank बैलेंस आपके लिमिट को क्रॉस करेगा, वो सारा बैलेंस आपका एफडी में कन्वर्ट होकर एफडी के बराबर रिटर्न देने लगेगा। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि आपने अपने अकाउंट में पचास हज़ार रुपये की लिमिट सेट की, जैसे ही आपका bank बैलेंस पचास हज़ार रुपये को क्रॉस करेगा, वो सारा कैपिटल आपका एफडी में कन्वर्ट होकर एफडी जैसा रिटर्न देने लगेगा। It's simple. अब कई सारे लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा, अगर मुझे फ्यूचर में इमरजेंसी फंड की ज़रूरत पड़ जाए तो मैं क्या करूँगा, मैं तो प्रॉब्लम में फंस जाऊँगा। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि स्वीप इन फीचर के इनेबल होने के चलते आपके एफडी अकाउंट से आपके bank अकाउंट में ईजिली फंड ट्रांसफ़र होते रहते हैं, जिससे आप अपनी रिक्वायरमेंट ईजिली फुलफिल कर सकते हो। बेसिकली Auto Sweep में दो ऑप्शन होते हैं। जब हमारे एफडी अकाउंट से हमारे bank अकाउंट में पैसा आता है तो उसको स्वीप इन बोलते हैं, जब हमारे bank अकाउंट से हमारे एफडी अकाउंट में पैसा जाता है तो उसको स्वीप आउट बोलते हैं। वैसे Auto Sweep की फैसिलिटी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। You can share this video to spread the awareness. Thank you.